दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सैमसंग के Samsung Galaxy S twenty F E five G smartphone के Android 14 One U I six point zero के update के बारे में, जो कि यहाँ पर कुछ लोग इस डिवाइस को यूज़ करते हैं, कुछ यूज़र हैं जो कि इस स्मार्टफोन के लिए Android 14 का वेट कर रहे हैं। तो फुल इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ इसके अकॉर्डिंग कि सैमसंग ने क्या इस स्मार्टफोन के अंदर Android 14 का सॉफ्टवेयर देखने को मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, पूरा मैं आपको फुल डिटेल इस वीडियो में आपको शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, सैमसंग ने अपने लगातार सैमसंग के कुछ डिवाइस के अंदर जो पॉपुलर स्मार्टफोन थे, जैसे सैमसंग का एम थर्टी फोर, सैमसंग के जो है ए थर्टी फोर, सैमसंग के एम फिफ्टी थ्री, सैमसंग के एम थर्टी थ्री, जो बहुत सारे स्मार्टफोन थे जो कि सैमसंग ने इनको ऑलरेडी Android 14 के साथ साथ one U I six point zero का update जो है रोल आउट करा दिया है इंडिया के अंदर। तो देखिए, यहाँ पे कुछ लोग यूजर हैं जो वेट कर रहे हैं सैमसंग के S twenty F E five G smartphone के लिए। तो मैं आप लोगों से बताना चाहूँगा कि ये जो है डिवाइस लॉन्च हुई थी out of the box Android ten पे, इसको ऑलरेडी तीन मेजर ओ एस update जो हमें देखने को मिल चुका है, एंड्रॉयड 11 का, एंड्रॉयड 12 का, Android 13 का। अब इसे 14 तो अभी तक देखने को नहीं मिला है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि अब यहाँ पे सैमसंग के जो लोग यूज़र हैं S twenty F E five G smartphone, इनके लिए जो वेट कर रहे हैं उनके लिए अब कहना यह मुश्किल होगा कि Android 14 का update मिलेगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर जो है एक सैमसंग ने इसके ऊपर फर्मवेयर जो है टेस्टिंग किया है, बिल नंबर लेटेस्ट टेस्ट आपको दिख रहा है, तेईस तारीख के डेट में दिसंबर के महीने में जो है इसके ऊपर जो है टेस्टिंग किया गया है और एंड्रॉयड वर्जन में 13 बता रहा है, यहाँ पे वन you I update नहीं बता रहा है, क्योंकि सैमसंग ने अगर इस स्मार्टफोन के अंदर Android 14 का update रोल आउट कराना होता तो update टाइप में यहाँ पर जो है वन you आई बताता। आप जो कि स्क्रीन पर देख पा रहे हैं पूरा क्लियर यहाँ पे इसके अंदर जो है टेस्टिंग किया है सैमसंग ने S twenty F E smartphone के अंदर। तो देखिए जो है तेईस तारीख के डेट में इसके ऊपर जो है टेस्टिंग किया गया है, एंड्रॉयड वर्जन 13 बता रहा है, यहाँ पे one U I update type में नहीं बता रहा है। तो यहाँ पे मैं आपसे कहना चाहूँगा कि सैमसंग ने इसको बहुत ही मतलब 99.9% चांस यहाँ पे कम है, क्योंकि Android 14 का update इस स्मार्टफोन के लिए मिलेगा, क्योंकि सैमसंग ने अपने सैमसंग के S twenty F E five G smartphone के अंदर ऑलरेडी तीन major O S update roll out करा दिया है, 11 का, 12 का, 13 का। यहाँ पे 14 का यहाँ पे अब समझ लीजिए कि आप लोगों को वेट नहीं करना चाहिए तो ठीक है, यहाँ पे वेट मत कीजिए, क्योंकि सैमसंग ने इस स्मार्टफोन के अंदर टेस्टिंग भी अगर किया है तो यहाँ पे आपको दिख रहा है साफ कि वन you आई में जो है update टाइप में वन you आई नहीं बता रहा है, सिर्फ Android 13 बता रहा है। अगर इसको Android 14 का update मिलना होता तो यहाँ पे वन you आई जो है बताता। तो आपको क्लियर पता चल गया है कि सैमसंग के S twenty F E five G smartphone के अंदर Android 14 का सॉफ्टवेयर update नहीं मिलेगा। अगर बाई चांस सैमसंग ने इस स्मार्टफोन के अंदर जो है प्लानिंग करता है Android 14 के लिए, तो इस स्मार्टफोन के लिए जो है चार मेजर ओ एस update हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको वेट करना नहीं है, आप बस यूज कीजिए Android 13 तक ही सैमसंग ने इस स्मार्टफोन के अंदर रोल आउट कराया है और 14 का यहाँ पे अपडेट अब तो बहुत ही कम चांस है कि इस स्मार्टफोन के अंदर जो है देखने को मिलेगा। होप कि आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आए पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए सैमसंग के जो S twenty F E five G smartphone user थे उनके लिए जो है इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग तक जो है शेयर किया हूँ, तो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।